सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप एंड्रॉयड मोबाइल यूज़ करते हैं और उसके अंदर जो है आप एप्लीकेशंस को इंस्टॉल कर लेते हैं अपने एंड्रॉयड मोबाइल में और आपको जो है वो शो नहीं होती हैं आपके home screen पर। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरा मोबाइल है, यहाँ पर मैंने जो है वाई टी स्टूडियो को इंस्टॉल करके रखा हुआ है। मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार प्ले स्टोर पर जाकर। ये वाई टी स्टूडियो है, यहाँ पर मैंने इसको इंस्टॉल करके रखा हुआ है, आप देख सकते हैं। तो भी मुझे यहाँ पर ये शो नहीं हो रहा है मेरे home screen पर। आप देख लीजिए यहाँ पर मैंने इंस्टॉल करके रखा हुआ है, बट मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पर आप पूरा चेक कर सकते हैं, कहीं भी मुझे ये शो नहीं हो रहा है मेरे फ़ोन के अंदर, मेरी home screen पर कहीं भी। तो ऐसे में आपको करना क्या होता है जिससे कि आपकी जो हिडन ऐप्स हैं जो आपको शो नहीं हो रही हैं वो आपको कैसे शो होने लगेंगी home screen पर। तो आज की वीडियो आपके लिए, इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सबसे पहला काम क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो आपको सेटिंग्स में आ जाना है। सेटिंग में आने के बाद आपको स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ऐप्स। ऐप्स पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप ऐप्स पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा मैनेज ऐप्स। मैनेज ऐप्स पर आपको फिर से क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर आपको सर्च बार देखने को मिल रहा है। सर्च बार पे आपको सर्च करना होगा सिस्टम लॉन्चर। यहाँ पर सिस्टम लॉन्चर आ चुका है, इसको ओके करिए। अब सिस्टम लॉन्चर आने के बाद आपको यहाँ पर स्टोरेज देखने को मिल रहा है ऊपर की तरफ, इस पर क्लिक करिए। नीचे क्लियर डेटा है, क्लियर डेटा पर आइए और क्लियर ऑल डेटा कर दीजिए। इसका क्लियर ऑल डेटा करने के बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना है। अब आपको सेकंड काम क्या करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जैसे ही आप फिर से मैनेज ऐप्स में आएंगे तो आपको फिर से सर्च बार में सर्च करना होगा प्ले स्टोर। अब आपको गूगल प्ले स्टोर को ओपन करना है यहाँ से। अब यहाँ से आपको स्टोरेज पर आना है और गूगल प्ले स्टोर का भी आपको क्लियर ऑल डेटा कर देना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर क्लियर ऑल डेटा, तो यहाँ से इसका भी क्लियर ऑल डेटा कर दीजिएगा। देन उसके बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना है। अब आप देखेंगे जो आपकी प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। अब आपकी जो भी ऐप होंगी जो आपने इंस्टॉल करके रखी होंगी, जो आपके शो नहीं हो रही home screen पर, वो शो होने लग जाएंगी। अगर ये सब करने के बाद भी आपके home screen पर वो एप्लीकेशंस जो हैं शो नहीं होती हैं तो एक और आप काम कर सकते हैं, वो क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। या तो आप अपने एंड्रॉयड मोबाइल पर अपने पिंच करिएगा, जैसे कि home screen पर पिंच करिएगा। जैसे ही आप पिंच करेंगे मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे यहाँ पर पिंच करेंगे आपके सामने सिक्योरिटी ऐप ओपन हो जाएगी, या फिर आप डायरेक्ट आ सकते हैं अपनी सेटिंग के अंदर। अगर आपके मोबाइल में ये सब नहीं होता है तो सेटिंग में आने के बाद आपको स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ, या फिर आप सर्च बार में ऊपर सर्च करिएगा हिडन ऐप्स, ये हिडन ऐप्स आ चुकी है, इस पर ओपन कर लीजिएगा इसको और यहाँ पर आपने जो भी आ, लगा रखा होगा कोड वगैरह वो डाल दीजिएगा। जैसे ही आप यहाँ पर इसको ओपन करेंगे हिडन ऐप्स को, आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कि आपने किन किन एप्लीकेशंस को हाइड करके रखा हुआ है। यहाँ पर वाई टी स्टूडियो मैंने इंस्टॉल करके रखा हुआ था, देख सकते हैं ये हाइड है। अब मैं आपको दिखा देता हूँ इसको अनहाइड करके। यहाँ पर मैंने इसको बंद कर दिया है, डिसेबल कर दिया है हिडन ऐप्स में से। अब मैं आपको दिखाता हूँ, ये मुझे यहीं पर देखने को मिल जाएगी मेरी home screen पर। ये देख सकते हैं, स्क्रॉल करते ही मुझे यहाँ पर वाई टी स्टूडियो मेरा देखने को मिल चुका है। कई बार आप गलती से जो है हिडन ऐप्स में चला जाता है, जो आपकी इंस्टॉल की गई एप्लीकेशन होती है, तो आप परेशान मत होइएगा, ये सब आप करेंगे तो प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। सो गाइस, बस आज की वीडियो में आपको यही बताना था। होप आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.